हेलो दोस्तों, Preeti's veg kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बेसन आलू चिल्ला सैंडविच, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होता है। इसके लिए हम लेंगे एक बेसन का घोल, जिसमें हम थोड़ी सी हींग, थोड़ी कस्तूरी मेथी या धनिया, आप कुछ भी डाल सकते हैं जो भी आपके पास अवेलेबल हो। थोड़ा सा नमक डालेंगे और इसको एक पैन गैस पे चढ़ाएंगे। उसमें नॉन स्टिक पैन हो तो और अच्छा रहेगा, क्योंकि हम ये बहुत ही लेस ऑयल में बनाने जा रहे हैं। तो उसके लिए हम एक पैन लेंगे नॉन स्टिक, उसमें एक चिल्ला के शेप में इसको एक चमचा जो बैटर है उसको फैला लेंगे। वो आसानी से फैल भी जाता है, आपको कोई परेशानी नहीं होगी इसको फैलाने में। उसके बाद आलू का एक स्टफिंग तैयार करेंगे, वो आप अपने मन मुताबिक तैयार कर सकते हैं, कैसा भी, जैसा भी आप जो भी उसमें डालना चाहें, आप फ्राई करके करना चाहें आलू तो वैसे आप कर सकते हैं, जैसे आपकी मर्जी हो वैसे आप बना सकते हैं स्टफिंग आलू की। उसके साथ ही हम उसको फैला लेंगे, फिर साथ में हम उसके ऊपर चिल्ले के ऊपर आलू की स्टफिंग डाल देंगे, हल्का सा चारों तरफ ऑयल ग्रीस करेंगे। बहुत ही मिनिमम ऑयल में ये नाश्ता बनके तैयार होता है, ना के बना बराबर ही ऑयल रहता है। तो इसके बाद इसको हम ऊपर से आलू स्टफ़ करने के बाद ऊपर से फिर से बैटर लेंगे और फिर से ऊपर से पूरा कवर कर देंगे। फिर इसको ढक के एक मिनट तक इसको पकाएंगे। फिर देखेंगे, ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है और इसने एजेस भी अपने छोड़ दिए हैं, कितनी आसानी से ये आपका पलट जाएगा। और उसके बाद फिर से इसको पलट के ढक देंगे और फिर एक मिनट तक कम से कम इसको पका लेंगे, जिससे ये दोनों तरफ से अच्छे से पक जाए। और देखिए ये ब्राउन हो गया है, गोल्डन ब्राउनिश कलर आ गया है। और ये बहुत ही कम तेल में बनने वाला दोस्तों नाश्ता है। जितनी जल्दी ये बनता है उतना ही स्वादिष्ट ये होता भी है। तो इसको बनाइए, चाहे आप इसको दही के साथ खाइए, सब्जी के साथ खाइए, चटनी के साथ खाइए, किसी भी चीज़ के साथ आप चाहे नाश्ते में खाइए, खाने में खाइए, हर तरह से ये आपको अच्छा लगेगा। ये देखिए दोस्तों कितने अच्छे से स्टफ्ड होके ये तैयार हुआ है। यकीन मानिए दोस्तों, ये एक बार आप बनाएंगे तो रोज़ रोज़ बना के खान खाएंगे इस डिश को। तो अगर आपको ये चिल्ले की रेसिपी मेरी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करिएगा। ऐसे ही रेसिपी मैं आपके लिए और भी लाती रहूँगी। मेरे इस चैनल को देखने के लिए धन्यवाद।